नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार एक तरफ जहां कोरोना से लड़ रहा है तो वहीं दूसरी तरफ बाढ़ भी तबाही मचाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है। बिहार के कई जिले अभी बाढ़ से प्रभावित हैं और एक और जो खबर निकल कर आ रही है वो भी अच्छी नहीं है। भारतीय मौसम विभाग ने एक चेतावनी जारी की है और बिहार के कई जिलों, लगभग 17 से 18 जिलों में बारिश की चेतावनी जारी की है और कहा है कि इन जिलों में अगले तीन दिनों तक भारी बारिश हो सकती है। आपको बता दूं कि मौसम विभाग ने जिन जिलों के बारे में बताया है ये वही जिले हैं जो पहले से ही बाढ़ से तबाह हो चुके हैं, तबाह हो रहे हैं। वहां पर रेस्क्यू का काम चलाया जा रहा है। कई जगहों पर काफ़ी ज़्यादा जान माल की क्षति भी देखने को मिल रही है। कई जगहों पर अभी भी स्थिति बदतर होती जा रही है। लेकिन ये जो नया चेतावनी जारी किया गया है मौसम विभाग के अनुसार, ये और स्थिति को, हालात को बेहतर बनाने के बजाय और बिगाड़ सकता है। ये जो नया चेतावनी जारी किया गया है उस पर एक नज़र डाल लीजिए और जिलों के नामों को भी अच्छे से देख लीजिए कि किन जिलों को लेकर चेतावनी जारी की गई है। आपदा प्रबंधन विभाग ने जिन जिलों को चिन्हित किया है उसके अनुसार किशनगंज, अररिया, कटिहार, पूर्णिया, सुपौल, मधुबनी, सीतामढ़ी, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण, शिवहर, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, सहरसा, मधेपुरा, समस्तीपुर, खगड़िया। इन जिलों के संबंध में मौसम विभाग, आपदा विभाग ने लिखा है कि भारत मौसम विज्ञान विभाग के द्वारा मॉडरेट टू हेवी रेनफॉल के पूर्वानुमान से संबंधित स्पेशल वेदर एडवाइजरी जारी किया गया है, जिसके अनुसार 27 से 29 जुलाई तक आपके जिले में मॉडरेट टू हेवी रेनफॉल की संभावना है। इसलिए उक्त स्पेशल वेदर एडवाइजरी की छाया प्रति संलग्न करते हुए अनुरोध है कि स्थिति पर सतत निगरानी रखी जाए एवं अत्यधिक वर्षापात संभावित बाढ़ से निपटने हेतु सभी आवश्यक कार्रवाई कर ली जाए। तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग से मिली जानकारी के आधार पर आपदा प्रबंधन विभाग ने सभी जिलों, जिन जिन जिलों को चेतावनी जारी किया गया है उन उन जिलों को, वहां के जिलाधिकारी को पत्र लिखकर यह निर्देश दे दिया है और यह जानकारी दे दिया दे दिया है कि आपके जिले में फिर से भारी बारिश का अलर्ट है 27 से 29 जुलाई तक। तो आप सभी जो भी जरूरत की व्यवस्थाएं हैं, सतर्कताएं हैं, उस पर जरूरी से जरूरी ध्यान दें, क्योंकि इन जिलों में पहले से भी बाढ़ की स्थिति मौजूद है।
खबर अच्छी नहीं है बारिश को लेकर, बिहार की स्थिति और खराब होती जा रही है और दो कहा जा सकता है कि दो मुहानों पर अभी फिलहाल बिहार लड़ रहा है। एक तो कोरोना है जहां पर लगातार रेशियो जो है ये मरीजों के मिलने का वो बढ़ता जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर बाढ़ है जिससे लाखों लोग अभी प्रभावित हो चुके हैं। दे, आपने देखा होगा कि कई जगहों पर हेलीकॉप्टर से खाना बांटा गया है, खाना नीचे गिराया गया है और कई जगहों पर रसोइयाँ चलाई जा रही हैं ताकि लाखों लोग अपना पेट भर सके, क्योंकि फिलहाल वे विस्थापित हो चुके हैं, अपने घरों से बाहर आए हुए हैं। कई जगहों पर एनडीआरएफ की टीम कई ज़िलों में मौजूद है और वहाँ के लोगों को बचाने का भरसक प्रयास कर रही है। उम्मीद कीजिए कि सब बेहतर हो, सब ठीक हो, हम यही उम्मीद कर सकते हैं। और अपना ध्यान रखिए, जहां भी हैं सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।